आदरनी भगवान आप सभी को जानकारी है भारत के पास अपने खुद के कच्चे तिल के विशाल काय भंडार हैं लेकिन हम अपनी जरूरत का 85 फीसिदी इंपोर्ट करते हैं केबल 10 फीसिदी ही प्रडक्शन करते हैं तो ये जमीनी कड़वी सच्चाई है लेकिन आप भारत दिल खोल कर विदेशी कंपनियों का स्वागत कर रहा है देख लीजिए भारत जो की विदेशी कंपनियों की राह में रोड़े अटकाया करता था उसी भारत का कहना है कि ओईल इंडिया अंडवान निकोबार के कच्चे तिल के भंडार की खुज गर रही है तो उसमें विदेशी कंपनियों को कोई पैसा भी नहीं डालना है सिर्फ टेकनोलोजी लेकर आना है सीसमिक सर्वे में सहयता देनी है और यदि सर्वे में कच्चे तिल के भंडार मिलते हैं अंडवान के बेशन में तो उन भंडारों के खोज एवमदोवन करने पर भी विदेशी कंप प्रियाम ना कहेंगी तभी भारत सरकार अन्य कमपनियों से कच्चे तेल का दोवन करने का निवेदन करेगी ये अधिकार राइट टू रिफ्यूजल बहुत बड़ा अधिकार होता है जनाव भारत सरकार दे रही है साथ में कानूनी अरचणें भी खतम की जा रही है भारत मे कच्चे तेल की खोज एवन दोवन को लेकर इस ओफ डूइंग बिजनेस बढ़ाई जा रही है अब भारत में 10 लाख स्क्वेर किलोमीटर एरिया ओपन कर दिया गया है कच्चे तेल की खोज के लिए जाहिर है जनाव आली बड़े अलाके में खोजेंगे तो बड़े भंड सरकार मिलने की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाएगी साथ में भारत सरकार ने ओयल कंपनियों से कहा है कि आप तो बताए कहां कहां परवर्तन करने हैं जैसे कि GST में रहत देनी हैं तो वो दे रहे हैं क्रूड ओयल प्रोडक्शन पर रिफाइनरी पर जो विंड फॉल लग दिया था उसको भी खतम कर दिया है मतलब ओयल एंड गैस एक्स्प्लोरेशन को बढ़ाने के लिए भारत सरकार सब कुछ करने को तयार है जमीन आसमान एक कर रही है भारत सरकार जल्दी ही इसके परणाम मिलेंगे आपको जानका रही है दुनिया अब ग्रीन एनरजी क के द्वारा प्यदा की गई उड़जा को धंदे से बाहर निकाल दे ग्रीन एनरजी का दुनिया में इससे पहले की बोल वाला हो जाए जरूरी है कच्चे तिल का खोज एवं दोहन युद्ध स्तर पर किया जाए नहीं किया तो यह भंडार रखे के रखे रह जाएंगे और इन्हें कोई निकालेगा नहीं इसलिए हमारी लडाई समय से है समय का पया तेजगती से आगे बढ़ रहा है भारत में जल्दी ही कच्चे तिल की बड़े भंडार पता लगेंगे तो इस पूरे घटना करम से मुनाफ़ा कमाने के लिए किन कंपनियों में निवेश करना है क इस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाईएगा महदय